हम अपने इतिहास के अतीत में ज़रा देखें, अपनी सांस्कृतिक विरासत और सामाजिक इतिहास को जानने और समझने की कोशिश करें। ये पश्चिमी देशों के इतिहासकारों ने बहुत सारी भ्रांतियां देश और दुनिया में फैलाई। वर्षों से हमें बताया गया कि इस देश में कुछ अच्छा था ही नहीं, सब बाहर से जो लोग आए उन्होंने ही हमारे देश में ये सब परंपराएं डाली, ये सब अच्छे काम किए। सामाजिक जीवन के ऐसे बहुत से पहलू हैं जिन्हें हमने पीढ़ी दर पीढ़ी उधार ली है, आँखों से देखा है। मेरे ये कहने का मतलब कदापि नहीं है कि वैश्विक प्रगति में बाकी देशों के योगदान को नकारा जाना चाहिए। मेरा केवल एक आग्रह है कि उस कॉलोनियल माइंडसेट से हमें बाहर निकलने की आवश्यकता है। और जब हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, देश को आज़ाद हुए पचहत्तर वर्ष हो गए हैं, तो अपनी विरासत के बारे में विचार करना, अपनी विरासत पर गर्व करना, समाज के विभिन्न वर्गों तक पहुंचने की जो आवश्यकता आज महसूस की जा रही है, इस पर हमें थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। अपनी संस्कृति को उधार की आंखों से देखना नहीं, बल्कि अपनी आंखों से देखना, अपनी दृष्टि से देखना, ये समय की आवश्यकता है। अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति, अपने पूर्वजों के योगदान को स्वीकार करके ही समाज में आत्मविश्वास पैदा किया जा सकता है।